So welcome all of you, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Legallaw के अंदर। तो देखिए आज हम डिस्कस करते हैं सुप्रीम कोर्ट ने ऐसी कौन सी डायरेक्शन दी हुई है पुलिस वालों को कि अगर किसी पर्सन को जब वो अरेस्ट करते हैं या किसी पर्सन को वो जो है विटनेस के तौर पे या पूछताछ के लिए किसी पर्सन को बुलाते हैं, तो ऐसी परिस्थिति में उस पर्सन के क्या राइट होते हैं या पुलिस वालों को कौन सी ऐसी डायरेक्शन होती है कि उसके अकॉर्डिंग जो है उन्हें काम करना होता है। तो देखिए आज के ज़माने में हम कुछ भी ऐसी गलती कर सकते हैं और आए दिन हम जो है पुलिस वालों से हमारा जो है आमना सामना होता रहता है। तो ये सभी जानते हैं कि पुलिस वाले कई बार बहुत गलत तरीके से आप लोगों के साथ पेश आते हैं और ज़बरदस्ती आपको थाने के अंदर बिठा लेते हैं। तो उस परिस्थिति में आपको करना क्या है, आपको ये जानकारी होनी चाहिए कि आपके क्या राइट्स है और किन बेस पर जो है पुलिस वाले को जो है कार्रवाई करनी चाहिए। तो देखिए इन केस अगर आपके साथ कुछ ऐसा वाकया हो जाता है कि पुलिस वाले आपको थाने में बुला ले या पूछताछ के लिए बुला ले या आपको अरेस्ट कर ले, तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपके जो है क्या क्या इसके अंदर राइट्स होते हैं। तो देखिए इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे सबसे पहले जो डायरेक्शन सुप्रीम कोर्ट ने दिया है, हमारे होनेबल सुप्रीम कोर्ट ने जो डायरेक्शन दिया गिरफ्तारी के समय, उसमें पहला जो आप लोगों का एक राइट होता है या पुलिस वाले की ड्यूटी होती है कि जो देखिए इसके अंदर बोला गया कि गिरफ्तार करने वाले पुलिसकर्मी या हिरासत के लिए लिए गए व्यक्ति से पूछताछ करने वाले अधिकारी या पुलिसकर्मी को अपने नाम और पद की पट्टी की पट्टी लगानी चाहिए। तो it means कि अगर किसी पर्सन को पुलिस वाले ने अरेस्ट किया है, उसे जो है थाने के अंदर लेकर लेकर वो गया है, तो जो पर्सन जो पुलिसकर्मी लेकर गया उस पुलिसकर्मी को जो है अपनी जो पोस्ट है वो और अपना नाम जो है अपनी नेम प्लेट जो है अपने चेस्ट पर जो है लगानी होनी बहुत मैंडेटरी है। तो ये एक डायरेक्शन जो है माननीय सुप्रीम कोर्ट ने दी है। तो अगर वो ऐसा नहीं, अगर उसने अब ऐसी जो है पट्टी नहीं लगाई है तो वो जो है सुप्रीम कोर्ट के सीधे जो है डायरेक्शन का वायलेशन करता है वो पुलिस अधिकारी। वहीं अगर मैं बात करूँ दूसरे हमारे उसकी, तो देखिए उसके अंदर बोला गया गिरफ्तारी गिरफ्तारी करने वाले पुलिसकर्मी अथवा अधिकारियों को उसी वक्त गिरफ्तारी का मीमो बनाकर हिरासत में लिए गए व्यक्ति के परिवार या उस क्षेत्र के सम्मानित व्यक्ति से गवाह के तौर पर मीमो को सत्यापित कराना चाहिए। गिरफ्तार किए गए व्यक्ति के अथवा पूछताछ के लिए हिरासत में रखे गए व्यक्ति के परिवार के कम से कम एक सदस्य या रिश्तेदार या मित्र व उसकी किसी शुभचिंतक को जल्दी से जल्दी इसकी सूचना दी जानी चाहिए और रोजन मंचे में इसकी सूचना दर्ज करनी चाहिए। यदि वह इस जिले अथवा शहर के बाहर रहते हैं तो गिरफ्तारी के 12 घंटे के बीच कानूनी सहायता संगठन उस क्षेत्र के थाने को तार द्वारा अधिसूचित किया जाना चाहिए। अब देखिए इसे हम समझते हैं इसके अंदर क्या बोला गया है। तो देखिए मान लीजिए किसी पर्सन को गिरफ्तार कर लिया, तो उस गिरफ्तार जैसे ही कोई पुलिस अधिकारी किसी पर्सन को गिरफ्तार करता है तो उसकी ड्यूटी होती है जो है अरेस्ट मेमो बनाना। तो मान लीजिए उसने अरेस्ट मेमो बना लिया, अब अरेस्ट मेमो को सत्यापित मीन्स उसकी वेरिफिकेशन करने के लिए उसको जो है सत्य उसको जो है सत्यापित करने के लिए उस क्षेत्र के किसी सम्मानित, चाहे वो एमएलए हो, काउंसलर हो, किसी भी ऐसे व्यक्ति से जो है उसको वेरिफिकेशन करानी चाहिए। गिरफ्तार किए गए व्यक्ति के अथवा पूछताछ में हिरासत में लिए गए व्यक्ति के परिवार के कम से कम एक सदस्य को जो है जानकारी दे देनी चाहिए। It means अगर आपको अरेस्ट किया है तो पुलिसकर्मी की जिम्मेदारी है वो आपकी फैमिली को इन्फॉर्म करे कि मैंने आपके जो भी एक्स वाई जेड पर्सन है इसको जो है अरेस्ट किया गया है और इसकी सूचना जो है जनरल डायरी के अंदर दे देनी चाहिए जो पुलिस वाले मेंटेन करते हैं। यदि वह इस जिले के बाहर अथवा कहीं और रहता है, मान लीजिए वो पर्सन आप जैसे हरियाणा के अंदर गए और हरियाणा में पुलिस ने आपको गिरफ्तार कर लिया, तो 12 घंटे के बीच कानूनी सहायता संगठन जो होते हैं उनके माध्यम से आपके एरिया के थाने को जो है इसकी सूचना देनी चाहिए। तो ये एक दूसरा जो है डायरेक्शन जो है माननीय सुप्रीम कोर्ट ने दी है।
वहीं अगर मैं बात करूँ तीसरे उसकी, तो गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को उसके इस अधिकार की जानकारी दी जानी चाहिए कि उसकी गिरफ्तारी के बाद जल्दी उसके किसी शुभचिंतक को उसकी सूचना दे दी जाएगी। It means पहला तो ये हो गया कि पुलिस वालों की जिम्मेदारी है कि वो जो है संबंधित थाने को या आपके किसी पर्सन को सूचित करे। दूसरी पुलिस वाले की ड्यूटी है कि वो जिस पर्सन को उसने अरेस्ट किया उसको भी ये बात बताए कि हम जो है आपकी गिरफ्तारी की सूचना जो है आपके परिवार तक या आपके किसी शुभचिंतक को देंगे। वहीं मैं बात करूं फोर्थ पॉइंट की, गिरफ्तार करने के वक्त गिरफ्तार व्यक्ति के शरीर की जांच कराई जाए और उसके शरीर पर यदि चोटों के निशान हो तो उन्हें उसी वक्त दर्ज किया जाना चाहिए। जांच मीमो पर गिरफ्तार किए गए व्यक्ति और पुलिस अधिकारी के हस्ताक्षर लेने चाहिए तथा इसकी एक प्रति गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को उपलब्ध कराई जानी चाहिए। मान लीजिए किसी पर्सन को अरेस्ट किया तो उसकी बॉडी पर कोई भी ऐसे निशान हो तो उनकी जो है उसी वक्त जो है उसको जो है दर्ज करना लेना चाहिए और जांच मीमो पर गिरफ्तार करने वाले व्यक्ति के हस्ताक्षर और पुलिस अधिकारी जिसने उसे अरेस्ट किया उसके भी हस्ताक्षर होने चाहिए और इसको जो है अरेस्ट मीमो है उसकी एक कॉपी जो है जिस पर्सन को गिरफ्तार किया गया उसे उपलब्ध कराई जानी चाहिए। वहीं अगर मैं पांचवें पॉइंट के बारे में बात करूं तो पांचवा पॉइंट बोलता है गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को हिरासत में अड़तालीस घंटे के भीतर डॉक्टरी जांच करानी चाहिए। यह जांच संबंधित राज्य की स्वास्थ्य सेवाओं के निर्देशक द्वारा बनाए गए डॉक्टरों के पैनल में शामिल किसी डॉक्टर से कराई जाए। तो it means किसी पर्सन को गिरफ्तार किया है तो अड़तालीस घंटे के अंदर उस पुलिसकर्मी की ड्यूटी है उसकी जो है मेडिकल टेस्ट जो है उसका कराया जाए। वहीं अगर छठे पॉइंट के बारे में बात करूं, गिरफ्तारी के सभी कागजात जिसमें गिरफ्तारी मीमो भी शामिल हो रिकॉर्ड के लिए क्षेत्रीय मजिस्ट्रेट को भेजा जाए। मान लीजिए आप दिल्ली में किसी, मान लीजिए आप रोहिणी के अंदर रहते हैं तो आपको रोहिणी में अरेस्ट किया गया तो उस एरिया का मजिस्ट्रेट मीन्स की जो जुडिशियल मजिस्ट्रेट है जो कोर्ट के अंदर बैठते हैं जज साहब, उनके पास जो है गिरफ्तारी मीमो वगैरह सब कुछ उनके पास भेजा जाना चाहिए उस पुलिसकर्मी द्वारा। सातवें पॉइंट की बात करूं तो गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को पूछताछ के दौरान अपने वकील से मिलने की छूट दी जाए। It means ये आपका राइट है कि आप अपने वकील से बात कर सकते हैं। वहीं अगर मैं आठवें पॉइंट के बारे में बात करूं, सभी जिलों व राज्यों के मुख्यालयों में ऐसा पुलिस नियंत्रण कक्ष बनाया जाए जहां गिरफ्तार किए गए व्यक्तियों और हिरासत में रख में जहां इन्हें रखा गया है उस स्थान के नाम की पुलिस नियंत्रण कक्ष के नोटिस बोर्ड पर स्पष्ट रूप से लगाया जाना चाहिए। माननीय उच्चतम न्यायालय द्वारा जारी उपरोक्त आदेशों की अवहेलना करने पर संबंधित पुलिस अधिकारी विभागीय जांच एवं न्यायालय की अवमानना करने के दोषी ठहराया जा सकता है तथा न्यायालय की अवमानना की कार्रवाई से संबंधित क्षेत्र के उच्च न्यायालय संरक्षित की जा सकती है। It means कि एक ऐसा बोर्ड बनाया जाना चाहिए पुलिस अधिकारियों के द्वारा जहाँ पर जो है पूरा इस नोटिस बोर्ड पर लगाया जाएगा कि इस पर्सन को हमने गिरफ्तार किया है और अगर मान लीजिए वो सब ये सभी जो भी डायरेक्शन माननीय सुप्रीम कोर्ट ने दिए हैं अगर वो नहीं इनको फॉलो करता तो इसके लिए वो जो है पुलिस अधिकारी दोषी ठहराया जा सकता है और आप जो अपने कंसर्न जो भी आपका हाई कोर्ट है वहाँ पर जो है इसके खिलाफ जो है आप केस डाल सकते हैं और अपनी शिकायत वहाँ दर्ज करा सकते हैं। तो ये सारे ऐसे कुछ राइट्स है जो पुलिस वालों की भी ड्यूटी है और आप लोगों को ये पता होनी चाहिए कि अगर आपको कभी अरेस्ट किया जाए तो आपको कौन कौन से राइट ऐसे प्रोवाइड किए गए हैं। तो होप सो वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें, लाइक करें और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.